Guys welcome back to my world और आज हम देखेंगे wintertips. गर्म पानी से देर तक नहाने से नुकसान। सर्दी में आप तो नहीं करते ये दस गलतियाँ। तो अब देखते हैं कि विंटर में गर्म पानी से नहाने से क्या नुकसान होता है। मौसम का मिजाज बदलते ही शरीर की ज़रूरतें भी बदल जाती है। ठंड के मौसम में फ्लू या इन्फेक्शन से बचने के लिए इम्यून सिस्टम को दुरुस्त रखना बहुत ज़रूरी है। ये सब बातें जानते हुए भी लोग अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ करने पर आमादा है। आइए आपको बताते हैं कि सर्दियों में अक्सर लोग जाने अनजाने कौन सी बड़ी गलतियाँ करते हैं। देर तक गर्म पानी से नहाना। एक्सपर्ट की माने तो ठंड के मौसम में ज़्यादा देर तक गर्म पानी का शावर लेना सेहत के लिए अच्छा नहीं है। इससे हमारी बॉडी और दिमाग दोनों पर बुरा असर पड़ता है। दरअसल गर्म पानी केराटिन नाम के स्किन सेल्स को डैमेज करता है, जिससे त्वचा में खुजली, ड्राइनेस और रैशेस की समस्या बढ़ जाती है। दूसरा ये कि बहुत ज़्यादा कपड़े पहनना। सर्दी के मौसम में खुद को गर्म रखना अच्छी बात है, लेकिन ज़्यादा कपड़े पहनने से बचना चाहिए। ऐसा करने से आपकी बॉडी ओवर हीटिंग का शिकार हो सकती है। दरअसल ठंड लगने पर हमारा immune system white blood cells produce करता है, जो इन्फेक्शन और बीमारियों से हमारी सुरक्षा करता है, जबकि बॉडी के ओवर हीट होने पर इम्यून अपना काम नहीं कर पाता है। थर्ड, ज़्यादा खाना। सर्दी के मौसम में इंसान की खुराक अचानक बढ़ जाती है और वो सेहत की परवाह किए बगैर कुछ भी खाने लगता है। दरअसल ठंड से मुकाबले में शरीर की कैलोरी ज़्यादा खर्च होती है, जिसकी भरपाई हम हॉट चॉकलेट या एक्स्ट्रा कैलोरी वाले फूड से करने लगते हैं। ऐसे में भूख लगने पर सिर्फ फाइबर वाली सब्जी या फल खाने चाहिए। कैफीन। सर्दी के मौसम में चाय और कॉफ़ी से शरीर को गर्म रखने की तरकीब अच्छी है, लेकिन शायद आप भूल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कैफीन शरीर के लिए नुकसानदायक है। दिन भर में आपको दो या तीन कप से ज़्यादा कॉफ़ी नहीं पीनी चाहिए। कम पानी पीना। सर्दियों में लोगों को कम प्यास लगती है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ठंड में शरीर को पानी की ज़रूरत नहीं है। यूरिनेशन, डाइजेशन और पसीने पसीने में पानी शरीर से बाहर आ जाता है। ऐसे आ, ऐसे में पानी न पीने के कारण बॉडी डिहाइड्रेट होने लगती है। इससे किडनी और डाइजेशन में दिक्कत बढ़ सकती है। और सोने से पहले क्या करें? एक शोध के मुताबिक रात को सोने से पहले हाथ और पैरों को ग्लव्स या जुराब से कवर रखना सेहत के लिए अच्छा होता है। स्लीपिंग क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए यह नुस्खा काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है।
बेड टाइम रूटीन इस मौसम में दिन छोटे हो जाते हैं और रात लंबी हो जाती है। ऐसी दिनचर्या से न सिर्फ सिर्काडियन साइकिल डिस्टर्ब होती है, बल्कि शरीर में मेटालोनिन हार्मोन नींद लेने वाला हार्मोन का प्रोडक्शन भी बढ़ जाता है। इससे झपकी आने लगती है, सुस्ती चढ़ती है, इसलिए स्लीपिंग टाइम में ही अच्छे से नींद पूरी करने की कोशिश करें। बाहर जाने से परहेज़। सर्दियों के मौसम में ज़्यादातर लोग ठंड से बचने के लिए घर से बाहर निकलना ही बंद कर देते हैं। ऐसा करना सेहत पर भारी पड़ सकता है। घर में सिकुड़ कर रहने से आपकी फिज़िकल एक्टिविटी खराब होगी, मोटापा बढ़ेगा और सूर्य की किरणों से मिलने वाले विटामिन डी भी नहीं मिल पाएगा। एक्सरसाइज। ठंड में तापमान कम होने की वजह से लोग बिस्तर में सिकुड़ कर बैठ बैठे रहते हैं। फिजिकल एक्टिविटी शून्य शून्य की वजह से हमारा इम्यून सिस्टम सुस्त पड़ने लगता है। इसलिए रज़ाई में घुसकर बैठे रहने की बजाय साइकिलिंग, वॉकिंग या कोई भी वर्कआउट फ़ौरन शुरू कर दीजिए। और ये लास्ट है सेल्फ मेडिकेशन। इस मौसम में लोगों को अक्सर खांसी, ज़ुकाम या बुखार की दिक्कत होती है। ऐसे में डॉक्टर से बिना जांच कराए सेल्फ मेडिकेशन जानलेवा हो सकता है। ये किसी भी गंभीर बीमारी के लक्षण भी हो सकते हैं, इसलिए कोई भी दवा या नुस्खा नुस्खा आजमाने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आने वाले ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thanks for watching, bye bye.